नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज इकसठ वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये रिटायर्ड हैं, गवर्नमेंट जॉब में थे, अच्छी नौकरी में थे, आगे के जीवन के बारे में जानना चाहते हैं कि आगे का जीवन कैसा रहेगा, व्यापारिक दृष्टिकोण से क्या स्थितियाँ दिख रही हैं, कामयाब हो पाएंगे भी कि नहीं, और अगर कामयाब हो पाएंगे तो किस आयु में कामयाब होंगे। हालांकि अब एक इकसठ वर्ष की आयु है, सिक्सटी वन ईयर्स बहुत बड़ा उम्र होता है, लेकिन इनके लिए उम्र विशेष फर्क नहीं पड़ता। इनको जीवन पर कामयाब आज भी होना है और आगे भी होना है। कुछ स्टार्टअप लेने का सोच रहे हैं तो ये जानना चाहते हैं कैसा रहेगा, तो आप बिल्कुल चिंता ना करें। आपके क्वेश्चंस को मैंने सुन लिया, बताने का कोशिश करूंगा। जो भी आपके हाथ पर पॉजिटिविटी होगी, जो भी आपके हाथ पर नेगेटिविटी होगी, हर विषय पर विचार करेंगे। तो अध्ययन शुरू करने से पहले रेखाओं की बनावट को समझ लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप किसी हाथ पर बने हुए रेखाओं की बनावट को नहीं समझेंगे तो आपके प्रेडिक्शंस गलत हो जाएंगे। तो आपको बहुत जरूरी है कि आप बनावट को पहले समझें। तो इनकी रेखाओं की बनावट क्या बता रही है। अब देखो मैंने ये बात क्यों कहा, इसका विशेष कारण मैं आपको बताऊंगा। अब देखो ये लग रहा होगा लोगों को ये भाग्य रेखा है, समझना मेरी बात। ये भाग्य रेखा, ये जीवन रेखा है, थोड़ी छोटी दिख रही है, मंगल रेखा भी यहीं तक आई तो एक नेगेटिव है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैं कह रहा हूं रेखाओं की बनावट को समझें, और इसके लिए बहुत समय देना पड़ता है। वीडियोस को परस्पर देखते रहें, चीज़ों को गहराई पूर्वक जानते रहें, तभी जाके समझ पाएंगे। अब मैं आपको बताता हूं, ये जीवन रेखा है डेफिनेटली, ये भी जीवन रेखा है, ये प्रोग्रेस लाइन थी, ये मंगल रेखा है डेफिनेटली, और जीवन रेखा पर एक फिश केतु पर्वत पर बना है। तो ये आयु दीर्घायु है, इनके जीवन रेखा में किसी भी प्रकार की नेगेटिविटी नहीं है। कंसेप्ट को समझे, इनके जीवन रेखा में किसी भी प्रकार की नेगेटिविटी नहीं है, तो ये एक बड़ी अच्छी स्थिति मानी जाएगी जीवन रेखा के संदर्भ में, जीवन के अंतिम प्रभाव के संदर्भ में, और आने वाले समय में आकस्मिक धन लाभ के संदर्भ में ये एक बहुत ताकतवर स्थिति मानी जाएगी। तो इसलिए मैं कह रहा था कि जब हम मैं कुछ कहता हूं तो उस बात को समझ लीजिए, रेखाओं की बनावट को समझिए, क्योंकि तभी आप अच्छा प्रेडिक्शंस या सही प्रेडिक्शंस कर पाएंगे, अदरवाइज करना बहुत टफ हो जाएगा। अब अगर मैं आगे देख लूं और क्या-क्या चीज़ें हैं, तो ये वाली एक भाग्य रेखा है, आगे भी भाग्य रेखा यहाँ पर दिख रही है, ये वाले भी भाग्य रेखा के ब्रांचेस हैं। जीवन के अंतिम पड़ाव में आपको सफलता मिलेगी, जीवन की गाड़ी बड़ी अच्छी रहेगी, जीवन में तरक्की के योग बनेंगे, और जो प्रारंभिक समय में आपने तरक्की और प्रगति अचीव की है उससे हो सकता है एक कदम आप आगे भी रहें, या फिर आपके बच्चे कुछ अच्छा कार्य कर लें। चूंकि जीवन रेखा के अंतिम पड़ाव में मुझे ज़्यादा अच्छी सफलता की रेखा दिख रही है, ज़्यादा बेनिफिट दिलाने वाले चिन्ह दिख रहे हैं, और भाग्य रेखा के साथ जो स्थितियां बनी हुई हैं ये बिल्कुल सामान्य नहीं मानी जाएगी।
तो ये वाली सूर्य रेखा दिखी, यहाँ पर एक और सूर्य रेखा, ये वाली भी सूर्य रेखा बहुत आला है और यहाँ पर एक बुद्ध रेखा दिख रही है। तो व्यापार आप कर सकते हैं, आपका इंटरेस्ट और आपका रुझान व्यापार में दिख रहा है मुझे और आप व्यापार करना चाह रहे हैं तो आप बेशक कर सकते हैं। व्यापारिक दृष्टिकोण से भी सफलता के योग बने हैं तो आप कर सकते हैं। अगर मैं आगे और देख लूं तो पॉजिटिविटी में तो यहाँ पर शुक्र प्रबल है, दोनों मंगल बढ़िया स्थिति में दिख रहा है, चंद्रमा अच्छा है, मतलब लगभग प्लैनेट्स इनके अच्छे कंडीशंस में है। बुध पर बड़ी अच्छी रेखा है। तो इस केस में जातक का दिमाग जो होता है ना, ये बहुत तेज होता है, बहुत तेज होता है। दिमाग की तेज़ी में कोई कमी नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। तो ऐसे व्यक्ति बड़े तेज दिमाग के होते हैं और अपने तेज दिमाग के दम पर बहुत ही आगे बढ़ते हैं, बहुत आगे बढ़ते हैं। तो ये वाली भी पॉजिटिविटी है, बड़ी अच्छी पॉजिटिविटी है। चलो ये तो हो गई बात। अब बात करते हैं नेगेटिव चीज़ की तरफ, क्योंकि नेगेटिव चीज़ को देखना और समझना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप नेगेटिव चीज़ को नहीं समझेंगे तो आप जीवन पर क्या करेंगे, क्योंकि आप नेगेटिव चीज़ को समझेंगे तभी तो आप उसके लिए उपाय कर पाएंगे। तो नेगेटिविटी क्या है? अब हालांकि इकसठ वर्ष की आयु में क्या नेगेटिविटी, कोई दिक्कत नहीं है। अब क्योंकि आपकी जो परेशानी थी, जो आनी थी वो चली गई, क्योंकि शुरुआती दौर से भाग्य रेखा का साथ ना होने की वजह से पैसा बहुत सेव नहीं हो पाता, बस ज़रूरत ज़रूरत का ही काम होता है। और ऐसा इनको प्रतीत होता है कि मुझे जो कामयाबी मिलनी चाहिए तो वो थोड़ा सा कामयाबी नहीं मिल पाती। ये वाली एक, एक जो भावना रहती है वो अंदर में रह जाती है और पैसे आते जाते हैं, कोई बल्क में बहुत ज़्यादा पैसा नहीं आता, ये वाली बात है। अब अगर हम आगे और विचार कर लें और क्या नेगेटिविटी है, शुरुआती दौर से बृहस्पति का भी यहाँ पर दबाव वाला स्थिति, ये भी इंडिकेट करता है जीवन में परेशानी, ये भी इंडिकेट करता है जीवन में समस्याओं को। तो इस केस में भी जातक के जीवन में समस्याएं आती हैं, पारिवारिक संदर्भ में भी आती हैं और ग्रोथ के संदर्भ में भी आती है। जितना ग्रोथ ये उम्मीद करते हैं, जितना ग्रोथ इनको चाहिए जीवन पर, उस प्रकार के ग्रोथ मिल नहीं पाते। ये एक बड़ी विडंबना हो जाती है इस केस में। तो दो नेगेटिविटी मैंने आपको दिखा दिया। अब अगर मैं तीसरी तरफ बात कर लूँ और क्या है, तो वैसा कोई खास नहीं है। बुद्ध रेखा थोड़ा कम सार्थक है, थोड़ा ये सार्थक हो जाए तो ये आपको एक्सट्रीम धन लाभ कराएगा, ये आपको धन देगा जिंदगी में, तो ये तो मैं देख पा रहा हूँ। अब अगर हम आगे विचार कर लें और क्या क्या चीज़ें हथेली पर बनी हुई है, तो अभी मैं जीवन रेखा के जीवन रेखा के सारे ही पहलुओं पर विचार कर लेता हूँ, बता देता हूँ। तो ये हो गई आपकी माइंड रेखा, ये हो गई जीवन रेखा। इंडिपेंडेंट, काफ़ी इंडिपेंडेंट नेचर है आपका। प्रोग्रेस लाइन ये अच्छी है, तो बचपन से ही आप अच्छे रहे हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर मैं आगे विचार कर लूँ तो यहाँ पर एक प्रोग्रेस लाइन है, तो ये इंडिकेट कर रही है कि जातक के जीवन में तरक्की लगभग बाईस तेईस वर्ष के आसपास मिली है। तो ये तरक्की ये तरक्की को इंडिकेट कर रही है, इसमें तो कोई डाउट वाली बात नहीं है। तो यहाँ पर आपकी तरक्की बाईस तेईस वर्ष की आयु में कुछ मिली होगी, कुछ परेशानी जो भी आपके जीवन में आई होगी वो उसके पहले रही होगी, स्ट्रगल्स जो रहा होगा वो उसके पहले रहा होगा, लेकिन उसके बाद आपको तरक्की ज़रूर देखने को मिली होगी। अगर मैं आगे देख लूँ तो ये एक लग अट्ठाईस वर्ष में प्रोग्रेस था, फिर एक लगभग आपके तीस वर्ष के आसपास थे प्रोग्रेस, फिर मैं आगे देख लूँ बत्तीस में एक प्रोग्रेस है, फिर जीवन रेखा अच्छी है, छत्तीस में प्रोग्रेस है, आगे की भी जीवन रेखा बहुत ज़बरदस्त है, इसमें तो कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आपकी जीवन स्मूथ ही रही है, बहुत उन्नति नहीं, बहुत दुर्गति नहीं, स्मूथली निकल गई है। एक बड़ा परिवर्तन आपके लाइफ में बासठ तिरसठ वर्ष के आसपास मुझे दिख रहा है। केतु पर्वत प्रोफेसर कुछ आकस्मिक धन लाभ होगा, नो डाउट। और यहाँ पर मंगल रेखा बड़ी ज़बरदस्त है, तो इस प्रकार की मंगल रेखा हो तो फिर जीवन में क्या चाहिए। शुक्र पर ये लग्जूरियस, सुख के लाइन है, लग्जूरियस लाइफ रहती है। और यहाँ पर देख लो ये मनी, ये तो हो गई आपकी शुक्र प्रबलता। ये यहाँ पर मनी मैनेजमेंट को बताती है, शादी के बाद की भाग्योदय को बताती है, वो तो होना है। शुक्र प्रबल है, कंफर्टेबल लाइफ, एकदम कंफर्टेबल लाइफ बीत जाती है, नो डाउट। हाँ, मंगल पर ये लाइंस इंडिकेट कर रहे हैं, थोड़े से टेंशन वाले नेचर आपका है, इंसान थोड़ा चिंता जरूर करते हैं। मंगल और शुक्र, आइए, शुक्र और मंगल बढ़िया है तो कंफर्टेबल लाइफ रहता ही है, इसमें तो कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। अब मैं आगे विचार कर लूँ, इनके हथेली के जनरल अध्ययन की तरफ चलूंगा, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करूंगा। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे सीखे समझे। तो यहाँ पर से आ गया स्क्वायर स्पा, प्लानिटरी कंडीशंस अच्छे हैं, तो बृहस्पति को छोड़ के तो राज्यों कारक हथेली है, कंफर्टेबल लाइफ तो है कोई नहीं। बढ़िया थंब है, एक आधिकारिक वाला थंब था ही, ऐसे व्यक्ति आधिकारिक सम्मान को प्राप्त करते ही, इच्छा शक्ति बड़ी अच्छी है। और यहाँ पर दिख रहा है मुझे एक लाइन, तो अपने जीवन पर जो भी अपने दम पर है, डिजायर्स के अच्छे लाइन से तो बड़े महत्वाकांक्षी हैं, और ऐसा थंब तो स्ट्रांग होता है, ऐसे व्यक्ति तो बड़े अच्छे सम्मानजनक पद पर जाते हैं, और अगर किसी भी पद पर जाएंगे तो बड़े अच्छे नेतृत्व करता होते हैं। समझदारी के लोग काफ़ी अच्छी समझदार है, फिंगर पर खड़ी रेखा इंडिकेट कर रही है, दिल के बड़े अच्छे व्यक्ति हैं, दिल में कोई किंतु परंतु वाली बात है नहीं। ये टेंड करी अच्छी धार्मिक आस्था, सैटर्न फिंगर लंबी है तो मेहनती है, सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है, बुध फिंगर फर्स्ट बैलेंस तक है, तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी इस केस में प्रबलता दिखती है, तो कम्युनिकेशन वाइज भी आप बड़े अच्छे हैं। अगर मैं आगे देखूँ तो थोड़े दिक्कत के योग ज़रूर थे, यहाँ पर थोड़े डिस्ट्रैक्शंस होते हैं, थोड़ी पारिवारिक तनाव, ग्रोथ कम मिलना, ये सब स्थितियाँ रहती हैं, सामान्य है। बाद बाकी इस बृहस्पति का तो आपको उपाय करना चाहिए, बेशक करना चाहिए। माइंड रेखा अच्छी है, दिमाग के तेज व्यक्ति हैं, ऐसे व्यक्ति बहुत बहुत तेज व्यक्ति होते हैं। और हृदय रेखा भी बड़ी शानदार, इस प्रकार के हृदय रेखा हो तो ऐसे व्यक्ति अच्छा, अच्छे इमोशनल तो नहीं कह लो कि एक बैलेंस्ड पर्सनैलिटी के होते हैं, बैलेंस्ड पर्सनैलिटी के होते हैं। तो यहाँ पर ये चीज़ मुझे दिख पा रहा है और बैलेंस काफ़ी अच्छा, दिल दिमाग के बहुत तंदुरुस्त है, यहाँ से दबाव है तो काफ़ी मेहनती। जीवन के अंतिम समय तक भाग्य रेखा है, अंतिम समय में कुछ दो रेखाओं का बनावट, दो तीन रेखाओं का बनावट है, तो ये इंडिकेट कर रहा है कि ऐसे व्यक्ति को जीवन के अंतिम पड़ाव में पैसा आएगा, बढ़िया पैसा आएगा। सूर्य रेखा बड़ी अच्छी है तो इस प्रकार की सूर्य रेखा आपको धनलाभ कराती है और ये ज़बरदस्त दिख रही है मुझे भाग्य रेखा। छत्तीस के बाद बेनिफिट हुआ है आपको, उसके पहले तो भाग्य रेखा थोड़ी गड़बड़ ही थी, लेकिन छत्तीस के बाद बढ़िया रहा है। बुद्ध रेखा बन रही है तो व्यापार आप कर सकते हैं, थोड़ी और सार्थकता आ जाए तो मजा आ जाएगा। बुद्ध पे खड़ी रेखा दिमाग तेज है, सन मरकरी अच्छी बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं, दोनों मंगल बढ़िया है तो एनर्जेटिक है आप, एनर्जी पराक्रम समर्पण कोई संदेह नहीं। चंद्रमा अच्छा है, पैसे जीवन में आते ही हैं। अगर आप लोगों से जुड़ा हुआ कार्य कर लो, होटल से जुड़ा हुआ कार्य कर लो, खाने पीने का कार्य कर लो, आपको बेनिफिट होगा ही होगा, ना कि तो बात ही नहीं है। तो ये था इनके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से वैसा तरह का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।